मैसी के सिसया के कचार में से पकड़ा गया है वनविभाग ने लोगों को मौके पर आने से फिल्हाल रोक दिया है बीटे कई दिनों से ये जो भेडिये है लगभक चार भेडिये हैं वैसे तो तीन से चार बताया जा रहा है जिनों पैंतालिस दिनों में आठ बच्चों को शिकार बनाया तो नौ ऐसे लोग है जिन पर हमला किया और नौ लोगों की मौद भी हो गई थी और ये वो भेडिया देखिए आप तस्वीर देखिए ये भेडिया लगातार बच्चों को शिकार बना रहा था एक भेडिये को वन मासूम बच्चे भी शामिल है उस दुर दुख और दर्द की अगर दास्ता आप उनके परिवार वालों से सुनेंगे तो आपकी रूख आप जाएगी तो बहराइच में भेडियों का अतंक लगातार बना है दह्शत में लोग जी रहे हैं जल से जल इस खुंकार खौफ से निजात दिलाने के लिए ऑपरेशन भी चलाया गया है इसके साथ ही ऐसे समय में कुछ साबधानियों की भी जरूरा था जिससे मासूमों की जान बचाई जा सके देखिए रिपोर्ट कि अधि तो प्रेस करें जान लगा के पकड़े यह ट्रैंकॉलाइज करें यह यह प्रेटे भी है हम उसना पकड़ना है करी बच्चों को उसने खा लिया आदम को और है हम लोग उसी की सुराच्छा के लिए राद भर पहरा लगाते हैं हमारे चेत के विधायग राद भर घूंबते हैं अपने सुरच्छा में तंडा रखना जरूरिए पहराइश में ओप्रेशन भेडिया दवे पाव आ रही खोनी दहशत भेडिये के आतंग से कैसे रहे साफधान बहराइश में भेडियों की ऐसी दहशत फैली कि 35 गाओं के 50 अजार लोग डरे हुए है रात रात जाग कर पहरा दिया जा रहा है लोगों की नीद हराम हो गई है सबको इसी बात का डर है कहीं आदम खोर भेडिया दवे पाव आकर उन्हें अपना शिकार न बना ले भेडियों को काबू पाने के लिए ओप्रेशन भेडिया चलाए जा रहा है और ड्रोन कैमरे से जंगल में तलाशी की जा रही है चार भेडिये ड्रोन कैमरों में कैद हो चुके हैं वन विवाग की टीम इस्थानिय प्रशासन लोगों की सुरक्षा के लिए लगातार पैट्रोलिंग कर रहा है अब बैराईश में डाउन जीरो पार यूपी के वन राज स्वतंध प्रभार मन्त्री डॉक्टर अरुल सकसेना भी उतर गए विवाग काबूं में करेगे और भरिया पकड़ा जाएगा यहां पर हमने फीन भड़ीय पकड़े भी हैं और मुझे उम्मीद है जल्दी और पकड़े जाएंगे और हम लोगों से यही कह रहे हैं अपने घर में कमरे में दर्वाजा बन करते हो, कमरे के अंदर बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्यालत हो है। जिसकी बज़े से बहराईश के करीब 35 गाउं के पच्चास हजार से ज़्यादा लोग खौफ के साई में जी रहे हैं। हाला की वन विभाग और जिला प्रशासन का दावा है कि जल्द आदम खोर भेडियों को वापस जंगल की तरफ खदेर देंगे। हमारी रेंजर से लेके और जितनी समटी में वो अपने पिंजरे लेके और ड्रोन के माद्धम से ये कोशिस कर रहे हैं कि कहां संभावित एरिया हो सकते हैं। कि आपकी और मासूमों की जान बचा सकती हैं। मसलन रात में घर के अंदर रहें क्योंकि भेडिये रात के समय जादा सक्री रहते हैं इसलिए रात में बाहर ना निकले सुरक्षित बाड़े के जरिये पशों की सुरक्षा कर सकते हैं रात में अगर बाहर जाना ही पड़े तो अकेले ना जाएं समू में रहने से भेडिये आ दूर भगाने में मददगार हो सकते हैं। दो तीन घठनाएं ऐसी हुई है। उनको लेके हम सब जिले में गए थे, बिजनोर में गए थे, जगे जगे हमने एक सम्हारों किये, लोगों को सचेत करने का काम किया। बहराईश में जिस जगे पर सबसे ज़्यादा भेडियों का अतंक है, वो तराई वाला इलाका है, जो घने जंगलों से घिरा है। इस्थानिये लोगों के मताबिक 8-10 भेडिये इस इलाके में घूम रहे हैं, जो मौका मिलते ही अटाइक कर देते हैं। पूरे इलाके में भेडियों का अतंक इसकदर है कि लोग रात भर सो नहीं पा रहें।